Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी स्टोरीज, पैराग्राफ ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे न्यू वर्ड सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी वे आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है योर कैरियर गोल्स के ऊपर, और इसमें जितने भी हम सेंटेंस देखेंगे प्रेजेंट टेंस के, पास्ट टेंस के, फ्यूचर टेंस के रहेंगे, मॉडल वर्ब्स का यूज भी हम इसके अंदर देखेंगे। सो स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसमें। Career is what you do out of interest और your livelihood and survival. Career means क्या होता है? करियर मीन्स होता है व्यवसाय, इज मीन्स है, what means वह है, ठीक है। यहाँ पर क्या का यूज हम नहीं करेंगे। You do आप करते हो, out of interest, out of interest का मीनिंग क्या हुआ? रुचि के बाहर या रुचि से अलग, जो आपकी रुचि है उससे अलग या उससे बाहर। और फॉर योर लाइवलीहुड, लाइवलीहुड का मतलब होता है जीविका के लिए, फॉर योर आपकी जीविका के लिए, एंड सर्वाइवल, और सर्वाइवल मतलब क्या होता है? जीवित रहने के लिए। तो सिंपली सेंटेंस को हम कैसे रीड कर सकते हैं कि करियर वह है जिसे आप अपनी रुचि के बाहर करते हो या आपकी आजीविका या फिर जीवित रहने के लिए करते हैं। सिंपली इस तरीके से सेंटेंस को हम रीड कर सकते हैं, ठीक है। व्यवसाय वो चीज़ है जिसे आप अपनी आजीविका और जीवित रहने के लिए अपनी रुचि के बाहर भी करते हो। It may be a job, may means क्या होता है? मे मीन्स होता है सकता है। इसको हम किसके लिए यूज़ करते हैं? परमिशन के लिए या फिर जहाँ पर भी हमें पॉसिबिलिटीज लगती हैं। It may be a job, ये एक जॉब हो सकती है, सम बिजनेस कोई व्यवसाय हो सकता है, और प्रोफेशनल कोई पेशेवर एक्टिविटी हो सकती है। एक्टिविटी मीन्स क्या होता है? गतिविधि हो सकती है। और एन आर्टिस्टिक एफर्ट, और कोई कलात्मक प्रयास हो सकता है। एफर्ट मीन्स क्या होता है? प्रयास होता है। Which you may pursue, which जिसे यू मे आप शायद, परस्यू मीन्स क्या होता है? पीछा करना। तो सिंपली यहाँ पर पीछा करना वर्ड को हम नहीं बोलेंगे, ये चीज़ मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ। इंग्लिश में जिस वर्ड का जो मीनिंग होता है, कई बार उस वर्ड को सिर्फ हमें समझना होता है, उसको एग्जैक्ट सेंटेंस के अंदर बोलना नहीं होता है। तो सिंपली इसे हम कैसे बोलेंगे कि ये कोई नौकरी हो सकती है, कोई व्यवसाय हो सकता है, कोई पेशेवर गतिविधि हो सकती है, या फिर कोई कलात्मक प्रयास हो सकता है। फॉर मोस्ट पीपल, बहुत से लोगों के लिए, अधिकांश लोगों के लिए, it is their main occupation. It is, यह है, there means उनका, यहाँ पे उन लोगों के लिए यूज करा है, there, there means उनका, ठीक है। मेन ऑक्यूपेशन, मेन मीन्स होता है मुख्य, ऑक्यूपेशन यानी कि व्यवसाय है, विच कीप्स जो रखता है, कीप्स यानी कीप मीन्स होता है रखना, कीप्स प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम यूज करते हैं। देम Busy and consumes their time, जो उन्हें बिजी यानी कि व्यवसाय रखता है, and consume their time. Consumes का मतलब क्या होता है? नष्ट करना किसी भी चीज़ को। कहते हैं ना कि हमने ये कंज्यूम करा, यानी कि हमने कोई भी चीज़ को, अ, खाना कंज्यूम कर रहे हैं तो हम खाने को ख़त्म कर रहे हैं, उसको नष्ट कर रहे हैं, इस वे में हम लेंगे। हर चीज़ का सेम मीनिंग होता है ऐसा नहीं है, ठीक है। देयर टाइम जो उनके समय को नष्ट करता है, समय को कंज्यूम करता है। एनर्जी उनकी एनर्जी को लेता है, उनकी ऊर्जा को लेता है, एंड रिसोर्सेज और जो उनके साधन होते हैं उनको लेता है। The career you choose is important. The career जो व्यवसाय, you choose आप चुनते हैं, इज इम्पॉर्टेंट, इज मीन्स है इम्पॉर्टेंट मीन्स महत्वपूर्ण, जो व्यवसाय आप चुनते हैं वह महत्वपूर्ण है। बिकॉज इट डिफाइंस, बिकॉज क्योंकि इट डिफाइंस, इट मीन्स वह डिफाइंस क्या करता है, डिफाइंस मीन्स होता है परिभाषित करता है। इट का यूज हमने किसके लिए यहाँ पे किया है, व्यवसाय के लिए, ठीक है। तो व्यवसाय जो है वो परिभाषित करता है एंड और adds to your identity, adds यानी कि जोड़ता है टू योर आइडेंटिटी और आपकी पहचान को जोड़ता है। Your status, self esteem, wealth, level of satisfaction, relationship and recognition in society depends upon it. Your status, status का मतलब क्या होता है, आपकी जो स्थिति है या आपका जो रुतबा है, दोनों ही वर्ड्स को बोल सकते हो। इजी जो आपके लिए समझने के लिए हो आप उसको चूज करेंगे, ठीक है, कि आपकी स्थिति, सेल्फ स्टीम यानी कि आपकी, आपका आत्मसम्मान, वेल्थ आप कितने धनी हैं, वेल्थ का मतलब क्या होता है धन होना या आप कितने धनी हैं, लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन, सेटिस्फेक्शन का मतलब क्या था, आपकी जो संतुष्टि है उसका स्तर। जैसे कि कुछ लोग हैं सिर्फ रोटी खाने में वो खुश रहते हैं, कुछ लोगों को होता है कि मुझे तो रोज बिरयानी चाहिए, तो संतुष्टि है ना कि कौन किस चीज़ में संतुष्ट है, यहाँ पर ये मीनिंग हुआ। रिलेशनशिप्स रिश्तों में, and recognition in society, recognition का मतलब होता है पहचान होना समाज में। डिपेंड्स अपॉन इट, डिपेंड्स निर्भर करता है, अपॉन इट, अपॉन मीन्स पर, इट यानी कि करियर पर, आपके व्यवसाय पर। तो सिंपली इस पूरे सेंटेंस को हम कैसे रीड कर सकते हैं कि आपकी स्थिति, आपका रुतबा, आत्मविश्वास, आपका धनी होना, संतुष्टि का स्तर, आपके रिश्ते और पहचान समाज की, आपकी जो करियर है उस पर निर्भर करता है। डिपेंडिंग अपॉन निर्भर करता रहता है विच करियर यू चूज, किस करियर को आप चुनते हैं, and seriously do your pursue it, and seriously you pursue it, और आप इसे कैसे गंभीरता से हासिल करते हैं। यू बिकेम रिच और पुअर, यू मतलब तुम, बिकेम बनते हो, रिच और पुअर, आप अमीर या गरीब, पुअर मीन्स गरीब बनते हो। अ विनर और अ लूजर, एक विजेता और एक हारे हुए, लूजर मीन्स क्या होता है हारा हुआ, ठीक है, विजेता यानी कि जीता हुआ व्यक्ति या विजेता, दोनों ही आप बोल सकते हैं। सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल, सक्सेसफुल मतलब सफल बन सकते हो और अनसक्सेसफुल असफल बन सकते हो। एंड हैप्पी और अनहैप्पी, और आप खुश और दुखी बन सकते हो या फिर आप परेशान हो सकते हो। अनहैप्पी यानी कि परेशान वर्ड भी हम इसके लिए यूज़ करते हैं। ये चीज़ मैं आपको बहुत बार बता बता चुकी हूँ कि इंग्लिश के अंदर ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा होती है। मोस्ट ऑफ अस, हम में से बहुत से लोग स्पेंड our lives, spend यानी कि बिताते हैं, our lives हमारे जीवन को बिताते हैं in pursuit of success. Pursuit मतलब क्या है? पीछा करना। बट यहाँ पर हम क्या करेंगे? सफलता पाने के लिए। परस्यूट का मतलब पाना भी होता है, पीछा करना भी होता है। पीछा करने का मतलब ये ना कि हमें किसी चीज़ को हासिल करना है, हम उसके पीछे लगे हुए हैं कि मुझे ये जॉब पानी है तो मैं उसके पीछे लगा हुआ हूँ, उस सेंस में कि हम जो है पर ना बहुत सा समय अपना जीवन का बहुत सा समय बिताते हैं अपनी सफलता को पाने में, एंड हैप्पीनेस और खुशी को। Through our careers, through means माध्यम से, our careers यानी कि हमारा जो व्यवसाय है उसके माध्यम से हम हमारे जीवन में सफलता और खुशी को पाना चाहते हैं या फिर उसका पीछा करते हैं। Some people overdo it, some people कुछ लोग ओवर do it इस पर करते हैं, and pay dearly for it, और पे यानी कि भुगतान करते हैं, डियरली यानी कि बहुतायत यानी कि बहुमूल्य बहुत ज़्यादा, फॉर it इसके लिए। You can not make your career, you can not make आप नहीं बना सकते हैं आपके व्यवसाय को एक substitute for your life. Substitute का मतलब क्या होता है? विकल्प। फॉर your life आपके जीवन के लिए आप एक विकल्प नहीं बना सकते हैं या फिर एक ऑप्शन नहीं बना सकते हैं कि मैं करियर करूँ या ना करूँ, अब वो आपको करना ही। It may bring you wealth and success, it may ये ला सकता है, मे का यूज़ मैंने आपको पहले ही बताया कि पॉसिबिलिटी बताने के लिए या फिर परमिशन के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। आप यहाँ पे कैन को भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ब्रिंग you आपके लिए लाता है वेल्थ एंड सक्सेस, वो आपके लिए सफलता और धन लाता है। बट लेकिन it does not contribute to your relationship, it does not contribute, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का नेगेटिव सेंटेंस है, ठीक है। यह सहयोग नहीं करता है टू your relationships, यह आपके रिश्तों पर सहयोग नहीं करता है। और इनर हैप्पीनेस, और जो आपकी आंतरिक खुशी होती है उस पर ये निर-, अम, सहयोग नहीं करता है। Unless are not balanced and careful, unless जब तक, आर not वो नहीं है, बैलेंस्ड एंड केयरफुल, जब तक आपके जो रिश्ते हैं वो संतुलित और ध्यानपूर्वक या ध्यान देने योग्य नहीं है, तब तक ये आपके रिश्तों के ऊपर आंतरिक और आपकी आंतरिक खुशी के ऊपर सहयोग नहीं करता है, ठीक है। सिंपली इस तरीके से। The work place is not an ideal place to look for relationship. The work place जो आपका कार्यस्थल है, वर्क प्लेस मीन्स कार्यस्थल या काम करने की जगह, is not an ideal place, वह एक आदर्श रिस-, अ, स्थान नहीं है। टू लुक फॉर रिलेशनशिप, आपके जो रिश्ते हैं उन पर ध्यान देने के लिए यह आपका जो वर्क प्लेस है, जो आपके कार्य का स्थान है, वो आदर्श स्थान नहीं है। इट इज़ अ प्लेस, यह एक स्थान है, where you compete with others. Where means जहाँ, you compete, compete का मतलब क्या होता है?
प्रतिस्पर्धा करना, हम कहते हैं कंपटीशन चल रहा है, उसी का ये अलग वर्ड है हमारा कम्पीट। कम्पीट मीन्स होता है प्रतिस्पर्धा करना। विद अदर्स, जहाँ पर आप दूसरों से प्रतिस्पर्धा करते हैं। And where your success may not be appreciated generally, और जहाँ पर आपकी जो सफलता है वो हो सकता है कि उसको सही मायने में या सही रूप से उसकी सराहना न की जाए, ठीक है। हो सकता है, क्यों बोला मैंने यहाँ पे, क्योंकि मे का यूज़ हम किस लिए करते हैं, संभावना होने के लिए। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ऐसा हो ही, बट ऐसा हो भी सकता है, इसीलिए हम मे का यूज़ करते हैं, ठीक है। बाय ऑल यानी कि सभी के द्वारा सही रूप से ऐसा नहीं हो सकता है कि आपकी वहाँ पर सराहना की जाए, ऐसा ज़रूरी नहीं है। येट फिर भी your career is an important part of your life. आपका जो करियर है, जो आपका व्यवसाय है, वो एक महत्वपूर्ण पार्ट मीन्स हिस्सा है आपके जीवन का। You have to pay attention. Have to का यूज़ हम करते हैं जब आपको कोई भी काम हम करते हैं फोर्सफुली कि आपको करना है, तो you have to पे, आपको ध्यान देना है। अटेंशन, पे अटेंशन मीन्स होता है ध्यान देना, आपको ध्यान देना है टू your career goals, जो आपके करियर के इनके व्यवसाय के जो उद्देश्य हैं उन पर ध्यान देना है। And build your career, build बनाना है your career आपके व्यवसाय को, to achieve excellence. To achieve excellence यानी कि आपको जो है हासिल करने के लिए उत्कृष्टता। एक्सेलेंस मीन्स क्या हो गया कि सबसे अच्छा, बहुत उत्तम तरीके से हमें कोई चीज़ हासिल करने के लिए हमें अपने व्यवसाय को बनाना है। Without ignoring your relationships, without means के बिना, इग्नोर यानी कि इग्नोर करे बिना, अनदेखी करे बिना आपके रिश्ते को, एंड सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड्स, जो आपकी आत्मबोध की या दिलचस्पी की जो आवश्यकता है, जो आपकी खुद की पसंद की जो चीज़ें हैं उनकी, उनको और आपके रिश्तों को अनदेखी करे बिना। सिंपली I hope ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अब मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, कुछ दिनों बाद से ही हमारे फाइनल एग्जाम्स आने वाले हैं, तो उन पे जितनी भी ऐसे और पैराग्राफ के टॉपिक्स आते हैं वो प्लीज़ आप मुझे कमेंट पे शेयर कीजिएगा। आप अगर चाहते हैं किसी स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर मैं आपके साथ में वीडियो शेयर करूं, वो आप मुझे बता सकते हैं। और मैं अपनी तरफ से भी सीरीज़ एक लेकर के आने वाली हूँ फिफ्टी वीडियोज़ की, जो कि ऑलमोस्ट फिफ्टी भी नहीं, थर्टी फाइव वीडियोज़ ऐसे रहेंगे जो सिर्फ आपके एग्जाम्स में जो टॉपिक्स आते हैं ना उसमें हम वही कवर करेंगे। आज के थ्री वर्ड्स हैं जिनके अंदर सेंटेंस देखने वाले हैं। फर्स्ट है जेन्युइनली, सही मायने में, अनलेस अब जब तक। थर्ड है डिफाइन, डिफाइन मीन्स होता है परिभाषित करना। और आज के डिक्टेशन के जो थ्री वर्ड्स हैं, फर्स्ट है artistic, professional and resources. I hope ये वीडियो और ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.